हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे SSC CGL 2017 tier 1 का प्रीवियस ईयर पेपर। और ये पेपर 6 अगस्त 2017 को हुआ था मॉर्निंग शिफ्ट में। इस पेपर को हम डिस्कस करेंगे। ये सेट 3 है। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। इसमें 25 क्वेश्चन हैं और ये क्वेश्चन नंबर 1 जो है ये स्पॉटिंग एरर का क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन दिया है यहाँ पर और जैसा कि आप देख सकते हैं ये चार पार्ट में डिवाइड है। तो इसमें आपको एरर वाला पार्ट देखना है जिसमें ग्रामेटिकल एरर हो, और यदि इस क्वेश्चन में कोई भी एरर आपको नहीं लगती है तो आपका आंसर होगा no error. Chilka is the largest brackish water lagoon in Asia. देखिए एक क्वेश्चन है ये, चिल्का एक झील है उड़ीसा में, उसके बारे में है ये। और ये लार्जेस्ट ब्रैकिश का क्या अर्थ है? ब्रैकिश का अर्थ होता है जो सॉल्टी वाटर होता है, जिसमें नमक होता है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं ब्रैकिश वाटर। और लगून एक जैसे जैसे झील होती है, झील के बगल में एक छोटा सा टुकड़ा होता है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं लगून। और ये ज्योग्राफी का एक वर्ड है। तो लार्जेस्ट से पहले इसमें दा लगा हुआ है जो कि सही है। Chilka is the largest brackish water, brackish word जो है वो भी सही है, इसमें लगून भी सही है। तो इस क्वेश्चन में आपका जो आंसर होगा वो होगा डी, यानी नो एरर। ठीक है, चिल्का एक प्रॉपर नाउन है, इससे पहले दा हम नहीं लगाएंगे तो ये भी सही है। लार्जेस्ट से पहले यहाँ पर दा लगा हुआ है जो कि सही है। ब्रैकिश जो वर्ड है एक एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है और वाटर एक नाउन है, तो नाउन के बगल में ये आया है इसको क्वालिफाई करने के लिए, तो ये इसका कॉम्बिनेशन भी सही है। लगून वर्ड भी सही है, इन भी सही है, और एशिया से पहले हम दा नहीं लगाएंगे क्योंकि ये प्रॉपर नाउन है। तो इस तरीके से ये पूरा सेंटेंस सही है और इसका आंसर होगा आपका डी, यानी नो एरर। तो ये जरूरी नहीं है कि सेंटेंस में एरर हो, यदि आपको लगता है कि सेंटेंस में कोई एरर नहीं है तो भी आपको कॉन्फिडेंटली नो एरर आपको लगाना है। अब देखिए ये है second question, the climb upside the mountains was not easy. अब हिस, हम इसमें देखिए क्लाइंब एक वर्ड है और क्लाइंब को हम वर्ब की तरह भी यूज कर सकते हैं और नाउन की तरह भी यूज कर सकते हैं, लेकिन यहां पर किस तरीके से ये यूज हुआ है, देखिए यहां पर एक वर्ड आया है easy. The climb upside the mountain was not easy. क्या चीज इजी नहीं थी? ठीक है, क्लाइंब जो था वो इजी नहीं था। तो क्लाइंब जो वर्ड है ये क्या है? ये एक नाउन की तरह यूज हो रहा है और इस नाउन की विशेषता बता रहा है कौन सा वर्ड? इजी। इजी क्या नहीं था? इजी क्लाइंब नहीं था। ठीक है, तो चूंकि ये नाउन है और इसको नाउन की तरह ही हम यहां पर यूज कर रहे हैं तो इसका मीनिंग भी नाउन का ही निकलेगा। ठीक है, तो क्लाइंब का मतलब क्या है? क्लाइंब का मतलब होता है जैसे किसी घाटी पर आप चढ़ते हैं तो ऊपर की तरफ जो चढ़ाव होता है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं क्लाइंब। और अपसाइड का मीनिंग भी लगभग सेम ही होता है, तो इसलिए क्लाइंब के साथ यहां पर अपसाइड वर्ड नहीं आएगा। The climb of the mountain आप बोल सकते हैं। क्लाइंब ऑफ द माउंटेन मतलब पहाड़ का जो जो चढ़ाव था, जो ऊपर जाने वाला जो रास्ता था, ठीक है, वो इजी नहीं था, वो ऊबड़ खाबड़ था। The climb of the mountain was not easy. तो अपसाइड जो वर्ड है यहाँ पर ये एक्स्ट्रा है यहाँ पर, ठीक है, और फर्स्ट पार्ट में इसमें एरर है, तो इसका आंसर आपका होगा ए। इस तरीके से इसको आपको समझना होता है। देखिए इंग्लिश में जो वर्ड्स होते हैं वो एब्सोल्यूट मीनिंग में नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव नहीं होते। वो आपको देखना होता है कि किस वर्ड का किस सेंटेंस में कहाँ पर कैसे यूज़ हो रहा है। एक वर्ड नाउन की तरह भी यूज़ हो सकता है, वर्ब की तरह भी यूज़ हो सकता है, और दूसरे किसी प्रोनाउन और दूसरे किसी पार्ट ऑफ स्पीच की तरह भी वो यूज़ हो सकता है। तो आपको ये देखना होता है कि वहाँ पर उसका कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग मीनिंग क्या निकल, निकल रहा है और किस सेंस में वो यूज़ हो रहा है। तो यहाँ पर जो क्लाइम वर्ड है वो नाउन की तरह यूज़ हो रहा है, और इसको हमने कहाँ से समझा, इसको हमने समझा इजी से, जो कि एक एडजेक्टिव है। तो एडजेक्टिव की मदद से हमने इसको समझा कि ये एक नाउन है और इसको हम यहाँ पर एक नाउन की तरह यूज़ कर रहे हैं। अब ये नेक्स्ट सेंटेंस है और ये फिलर्स का सेंटेंस है। एसएससी का जो पैटर्न होता है वो इसी तरीके से रहता है कि दो स्पॉटिंग एरर आएंगे, फिर दो सिनोनिम एंटोनिम आएंगे, फिर दो फिलर्स आएंगे, फिर दो सेंटेंस इंप्रूवमेंट आएंगे। इस तरीके से एसएससी में आपके क्वेश्चंस आते हैं। और यहाँ पर डायरेक्शन वाला पार्ट इसमें मिसिंग है क्योंकि ये पीपीटी है और इसमें इतनी इतना स्पेस नहीं रहता है, इसलिए इसमें डायरेक्शन यहाँ पर आपको लिखे हुए मिलेंगे SSC exam में। तो यहाँ पर डायरेक्टली क्वेश्चन को दिया गया है, rituals play into the understanding of a society. अब देखिए यहाँ पर आपको एक फिलर भरना है और अंडरस्टैंडिंग जो है वो नाउन है, लेकिन किस तरह की अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। देखिए यहाँ पर फिर से वही मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ कि अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर एक नाउन है, तो नाउन को मॉडिफाई हम किससे करते हैं, नाउन को हम मॉडिफाई करते हैं एडजेक्टिव से। तो यहाँ पर आपको एक ऐसा वर्ड चाहिए जो एडजेक्टिव हो, ठीक है। नंबर एक तो आपको ऐसा एक वर्ड चाहिए जो एडजेक्टिव हो और ऐसा एडजेक्टिव चाहिए जो अंडरस्टैंडिंग नाउन के साथ मैच करे, ठीक है। ये दो चीज़ें आपको देखनी है। तो यहाँ पर देखिए टैक्टफुली तो एडवर्ब है और यहाँ पर आपको चाहिए एडजेक्टिव, तो टैक्टफुली तो आएगा नहीं यहाँ पर। टैसिट और टेसीटर्न ये एडजेक्टिव हैं, तो ये दोनों आ सकते हैं। टैसिटली ये भी एक एडवर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसमें एल वाई लगा रहता है वो होते हैं एडवर्ब, ठीक है। तो ये दोनों आपने एलिमिनेट कर दिए। अब टेसीटर्न का क्या मतलब है? टेसीटर्न का मतलब है रिजर्व। जो व्यक्ति ज़्यादा नहीं बोलता है, by reserve, by nature reserve होता है, उसको हम बोलते हैं टेसीटर्न। तो इसलिए यहाँ पर आपका आंसर होगा टेसिट। तो ये तो मैंने आपको एलिमिनेट करके बताया है कि एलिमिनेट करके आंसर्स को किस तरीके से निकालना है, लेकिन यहाँ पर इसका मीनिंग भी मैं आपको बता देता हूँ। टेसिट का अर्थ होता है इंप्लाइड, जिसको एक्सप्रेस नहीं किया गया है, जो अंडरस्टूड है, ठीक है। और प्ले इनटू एक फ्रेजल वर्ब है। प्ले इनटू का मतलब होता है कि किसी चीज़ को समझने में मदद करना।
टू हेल्प सपोर्ट एक्चुअली इसका मतलब होता है किसी चीज़ को सपोर्ट करने में मदद करना। तो rituals play into the tacit understanding of a society. जो रिचुअल्स होते हैं वो हमारी मदद करते हैं ये समझने में कि सोसाइटी का कल्चर क्या रहा होगा। जो इम्प्लाइड अंडरस्टैंडिंग होती है, जो इम्प्लाइड मीनिंग होता है उसको समझने में रिचुअल्स जो होते हैं, जो परंपराएं होती हैं, जो कस्टम्स होते हैं, उसकी मदद से हम उसको समझ सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पर टैसिट जो वर्ड है वो सही यहाँ पर आपका आंसर होगा। और इन चारों के मीनिंग भी मैंने आपको बताए हैं। टेसिटर्न का अर्थ होता है रिजर्व, और टैसिडली यानी इम्प्लाइड तरीके से, तो यहाँ पर एडवर्ब तो आपको चाहिए नहीं, तो इसलिए टैसिट जो होगा वो यहाँ पर सही आपका आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं repetitions bred a sense of with the characters. अब देखिए यहाँ पर सेंस ऑफ what, repetition से ब्रीड का अर्थ होता है पैदा होना, ठीक है, और चूंकि ये पास्ट टेंस में है इसलिए यहां पर हमने लिखा है bred. Repetitions bred a sense of, मतलब रिपीटिशंस जो है वो पैदा करता है। क्या चीज पैदा करता है? अ सेंस ऑफ, किसी चीज का सेंस वो क्रिएट करता है, लेकिन सेंस किस चीज का? तो यहां पर अल्टीमेटली आपको एक नाउन चाहिए, ठीक है। अब इसमें से आपको देखना है, चारों वर्ड मिलते जुलते हैं, तो नाउन कौन सा है? फेमिलियर तो एडजेक्टिव है, ठीक है, तो फेमिलियर नहीं आएगा। फेमिलियराइज का अर्थ है वर्ब, फेमिलियराइज जो है वो वर्ब होता है, इसलिए फेमिलियराइज भी नहीं आएगा। फेमिलियरली एडवर्ब की तरह काम कर सकता है, फेमिलियरिटी एक नाउन है, तो यहां पर आपका आंसर होगा familiarity. Repetitions bred a sense of familiarity with the characters, मतलब किसी चीज को आप यदि रिपीट करें, जैसे जैसे टीवी सीरियल्स होते हैं उसमें एक ही करेक्टर बार बार आता है, तो उससे हम फेमिलियर हो जाते हैं, उसके साथ हम फेमिलियर हो जाते हैं क्योंकि वो करेक्टर बार बार रिपीट किया जाता है। तो ये सेंटेंस का मतलब है। तो यहाँ पर चूंकि नाउन आपको चाहिए और नाउन है इसमें फेमिलियरिटी, तो इसलिए इसका आंसर होगा आपका ए। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। नेक्स्ट हम देखते हैं सिमिलर वर्ड, ये सिनोनिम आते हैं, प्री में दो आते हैं और मेंस में करीब दस या बारह आते हैं। इंसेंस्ड का क्या अर्थ है? इंसेंस्ड का अर्थ होता है बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होना, जिसको हम इन्फ्यूरिएटेड भी बोलते हैं, इन्फ्यूरिएटेड, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, देखिए एक्सटैटिक का अर्थ होता है बहुत ज़्यादा खुश। यदि आपकी वोकेबलरी अच्छी है तो आप एलिमिनेट करके भी सही आंसर तक आप पहुंच सकते हैं, डायरेक्टली भी आप सही आंसर आप लगा सकते हैं, और यदि आपको सही आंसर किसी वर्ड का नहीं आता है तो एलिमिनेशन प्रोसेस को आपको अप्लाई करना पड़ेगा। तो एक्सटैटिक का अर्थ होता है बहुत ज़्यादा खुश, इलेटेड का अर्थ भी होता है बहुत ज़्यादा खुश, ब्लाइथ का अर्थ होता है केयर फ्री, हैप्पी और केयर फ्री, और एग्जेस्परेटेड का अर्थ होता है बहुत ज़्यादा गुस्से में। तो इसलिए यहाँ पर आपका सही आंसर होगा इंसेंस्ड का एग्जेस्परेटेड। ट्रांसेंड का क्या अर्थ है? ट्रांसेंड का अर्थ है किसी बाउंड्री को तोड़ के आगे निकल जाना, क्रॉस कर देना बाउंड्रीज को, ठीक है। इसका एक अर्थ ओवर शेडो भी होता है, ठीक है, ओवर शेडो, जैसे एक यहां पर एक कोई ऑब्जेक्ट है और इस, इससे बड़ा कोई ऑब्जेक्ट यहां पर आ जाता है तो इसको ओवर शेडो कर देगा।
तो ट्रांसेंड का अर्थ क्रॉस भी होता है और ओवर शेडो भी होता है, तो इसीलिए इक्लिप्स यहाँ पर इसका सही वर्ड होगा, सही आंसर होगा, क्योंकि इक्लिप्स का अर्थ भी होता है ओवर शेडो करना। जैसे ग्रहण पड़ता है तो ग्रहण में एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट को ओवर शेडो कर देता है, तो इसलिए जो ऑब्जेक्ट दिखाई नहीं देता है उसी का ग्रहण माना जाता है, सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण, तो उसमें भी एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट को ओवर शेडो कर देता है। तो इसलिए ट्रांसेंड का यहाँ पर जो ऑप्शंस आपके पास दिए हुए हैं उसके अकॉर्डिंग इसका मीनिंग होगा एक्लिप्स। ठीक है, अबॉर्ट का अर्थ होता है अनसक्सेसफुल हो जाना, ब्लेंडर का अर्थ होता है बड़ी गलती, और फिजल का अर्थ होता है किसी चीज़ का हिसिंग साउंड के साथ खत्म हो जाना। तो इक्लिप्स यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, यहाँ पर आपको अपोजिट वर्ड यानी एंटोनिम बताना है। इनकैपेसिटेट। इनकैपेसिटेट का मतलब है किसी व्यक्ति या वस्तु की कैपेसिटी यानी क्षमता को खत्म कर देना। ठीक है, और फैसिलिटेट का अर्थ होता है उसकी क्षमता को बढ़ा देना, उसको एड करना, उसको सपोर्ट करना। इसलिए अपोजिट वर्ड यहां पर जो होगा वो होगा फैसिलिटेट। ठीक है, क्रिपल का क्या अर्थ है? क्रिपल का मतलब है किसी व्यक्ति को आ, किसी व्यक्ति को इस सिचुएशन में ला देना कि वो चल नहीं पाए। ठीक है, cause someone cause someone cause someone to cripple हम बोलते हैं, किसी को आ, आ, किसी को लंगड़ा कर देना या इस तरीके से किसी को हैंडीकैप कर देना, ठीक है, उसको हम बोलते हैं क्रिपल। इमोबिलाइज मतलब स्टॉप कर देना किसी को, और मेम का अर्थ होता है किसी व्यक्ति को इंजर कर देना, उसको घायल कर देना ताकि उसका कोई पर्टिकुलर पार्ट, बॉडी का कोई पर्टिकुलर पार्ट काम नहीं कर सके, उसको हम बोलते हैं मेम। तो इनकैपेसिटेट का सही, इनकैपेसिटेट का सिनोनिम एक्चुअली क्रिपल हो सकता है। इनकैपेसिटेट और क्रिपल सेम वर्ड है, लेकिन यहां पर चूंकि आपको एंटोनिम चाहिए इसलिए फैसिलिटेट यहां पर आपका सही आंसर होगा। सेंटिएंस, सेंटिएंस का जो रिलेशन है वो सेंटीमेंट से है, और सेंटीमेंट का मतलब होता है किसी को, किसी को रिगार्ड देना, तो इसलिए डिसरिगार्ड जो होगा यहाँ पर इसका एंटोनिम होगा। ठीक है, सेंटिएंस का एंटोनिम होगा डिसरिगार्ड। यहाँ पर एक इडियम और फ्रेज देखते हैं। रैट रेस क्या होता है? रैट रेस एक हम ऐसी रेस को बोलते हैं जिसमें सारे लोग दौड़ते जा रहे हैं वेल्थ के लिए, पैसा कमाने के लिए, सक्सेस होने के लिए, अपनी हेल्थ पर ध्यान नहीं दे रहे हैं और मानसिक शांति पर ध्यान नहीं दे रहे हैं और एक ट्रैप में फंसे हुए हैं, उसको हम बोलते हैं रैट रेस। तो इसका सही आंसर होगा a way of life in which people are caught up in a fiercely competitive struggle for wealth and power. ठीक है, जहां पर कट थ्रोट कंपटीशन है, यहाँ पर सारे लोग पैसे के लिए, सफलता के लिए दौड़ रहे हैं, उस चीज को हम बोलते हैं रैट रेस। तो यहाँ पर सही आंसर जो होगा वो होगा आपका सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्पिन वंस व्हील। देखिए स्पिन वंस व्हील, स्पिन का मतलब होता है किसी, किसी व्हील को घुमाना, उसको स्पिन करना, ठीक है। तो यदि आप एक जगह बैठ जाते हैं और एक व्हील को घुमाते रहते हैं तो उसमें क्या होगा, उसमें आपकी मेहनत तो बहुत होगी लेकिन अचीव आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए इसका अर्थ होता है expel much effort for little और नो गेन, मतलब ऐसी जगह एफर्ट लगाना जिसका कोई गेन नहीं मिल रहा, जहां पर आप कोई भी चीज़ अचीव नहीं कर पा रहे हैं, तो इसको हम बोलते हैं स्पिन वंस व्हील। सी इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है। A small makeshift stage with a red curtain for a backdrop, actually इसमें और होना चाहिए वॉज कंस्ट्रक्टेड, ठीक है, यहां पर होना चाहिए वॉज कंस्ट्रक्टेड। तो इसमें a small makeshift stage was, हाँ सही है, यहां पर नहीं होगा, यह तो सेंटेंस कंप्लीट है, यहां पर आपको इंप्रूव करना है इसमें। तो चूंकि मेक शिफ्ट का क्या अर्थ है, मेक शिफ्ट का अर्थ होता है काम चलाऊ। एक काम चलाऊ स्टेज को बनाया गया, वहां पर उसको कंस्ट्रक्ट किया गया रेड कर्टेन के साथ, ठीक है। तो चूंकि स्टेज जो है वो सिंगुलर है, इसलिए इसका पैसिव वॉइस में यूज किया गया है कि स्टेज को बनाया गया, किसी व्यक्ति के द्वारा बनाया गया, और स्टेज जो है ये सिंगुलर है तो इसलिए इसमें हम वॉज लगाएंगे और वॉज के साथ वी थ्री लगाएंगे। हम पैसिव वॉइस में हमेशा वी थ्री का प्रयोग करते हैं, तो इसलिए इसमें आपका सही आंसर होगा वो होगा B, a small makeshift stage was constructed. चूंकि ये पैसिव वॉइस है और पास्ट टेंस है, तो पास्ट टेंस के लिए इसमें हम वॉज लगाएंगे और पैसिव वॉइस में हम हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं, तो इसलिए इसमें वॉज कंस्ट्रक्टेड जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं, take out your binoculars and will see the Andromeda galaxy. Andromeda galaxy एक गैलेक्सी का नाम है, स्पाइरल गैलेक्सी है ये, और हमारी जो मिल्की वे है उसके सबसे पास की ये गैलेक्सी है एंड्रोमेडा गैलेक्सी। बाइनोकुलर्स हम बोलते हैं दूरबीन को, जिससे हम दूर की चीज़ें देखते हैं। और take out your binoculars and, चूंकि एंड के साथ दो वर्ब जुड़ी हुई हैं, यहाँ पर है टेक आउट जो कि फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है, टेक आउट आपका जो है ये फर्स्ट फॉर्म है, तो यहाँ पर भी आपका फर्स्ट फॉर्म ही हम इस्तेमाल करेंगे। हम विल सी नहीं बोलेंगे, हम केवल सी बोलेंगे। Take and see, take first form है और सी फर्स्ट फॉर्म है, तो इसलिए यहाँ पर सही आंसर आपका होगा सी। करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, देखिए एसएससी में इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड भी आपसे पूछा जा सकता है और करेक्टली स्पेल्ड वर्ड भी आपसे पूछा जा सकता है। दोनों ही तरीके के पैटर्न पूछे जाते हैं। सेम वर्ड भी आपको दे सकते हैं और अलग-अलग वर्ड भी आपको दे सकते हैं। जैसे चार अलग-अलग वर्ड दे दिए और उसमें से एक करेक्ट, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड या इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड आपसे पूछ सकते हैं और एक सेम वर्ड भी दे सकते हैं। जैसे यहाँ पर ये सेम वर्ड दिया है और इस सेम वर्ड में से तीन जो स्पेलिंग है वो गलत हैं और एक स्पेलिंग सही है, तो सही स्पेलिंग आपको इसमें निकालनी है।
Frothy, F R O T H Y, frothy का मतलब होता है झागदार, जिसमें झाग होते हैं, जिसमें काफ़ी सारे बबल्स होते हैं, ठीक है। जैसे जैसे कोई भी पाउडर होता है उसको आप पानी में घोलते हैं तो उसमें झाग बन जाते हैं। तो फ्रॉदी की स्पेलिंग है F R O T H by, और बाय को यदि आप सुपरलेटिव डिग्री में, मतलब फ्रॉदी को यदि आप सुपरलेटिव डिग्री में चेंज करेंगे तो बाय जो है वो आई ई में चेंज हो जाता है, आई ई, और उसके बाद ई, उसके बाद आप एस टी लगा सकते हैं। तो इसका जो सही स्पेलिंग होगा वो यही होगा, F R O T H I E S T, ठीक है। तो ए इसमें आपका सही स्पेलिंग होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं बिरीविंग। बिरीव्ड का अर्थ होता है बहुत ज़्यादा दुखी या पश्चातापपूर्ण होना, तो इसलिए बिरीविंग की स्पेलिंग होती है, इसमें ई ए आता है, B E R E A V I N G, B E R E A V I N G, C इसमें आपका सही आंसर होगा। ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, टेक अवे और alter the natural quality of something. किसी चीज़ की नेचुरल क्वालिटी को बदल देना, उसको ऑल्टर कर देना, उसको चेंज कर देना, उसको हम बोलते हैं डी नेचर। डी नेचर यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अनऑडल्ट्रेड मतलब जिसमें प्रदूषण नहीं है, मतलब जो सही है, शुद्ध है। ऑथेंटिक मतलब सही। लिम्पिड हम लिक्विड के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो ट्रांसपेरेंट होता है और क्लियर होता है, उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं। तो डीनेचर जो होगा यहाँ पर इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं decay of organic matter producing a fetid smell. Fetid smell मतलब बहुत ही अनप्लीजेंट स्मेल, बहुत ही बेकार स्मेल। कोई चीज़ डिके हो जाती है और उसमें से बहुत बेकार स्मेल आती है तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं putrefy. Putrefy will be the right answer here. Putrefy, crisp का अर्थ होता है कुरकुरा, जैसे बिस्किट्स होते हैं। नियोटेरिक मतलब नया या रीसेंट, और वर्जिन मतलब जो एकदम फ्रेश है। जिस वर्जिन हम वर्जिन का अर्थ होता है कोई भी चीज़ को हम वर्जिन तब बोलेंगे जब उसको जो पूरी तरीके से अनटच्ड है, ठीक है। तो प्यूट्रीफाई यहाँ पर सही आंसर होगा। पैराजम्बल के ये कुछ क्वेश्चंस हैं, आ, ये हम पेपर सॉल्व कर रहे हैं 6 अगस्त 2017 का मॉर्निंग शिफ्ट का ये पेपर है सीजीएल का। तो इसमें देखिए अलग अलग पैटर्न में पूछते हैं, कभी चार सेंटेंस देते हैं, कभी तीन सेंटेंस देते हैं। इसमें तीन सेंटेंस दिए हैं और एक वाला पार्ट ऊपर दिया है, इसके साथ आपको लिंक करना है इससे। We have seen that when, पहला सेंटेंस में यही होगा, when we deny that a mental image, नहीं नहीं यहाँ से नहीं बनेगा ये। We have we have seen that when when we deny that a mental image can occupy any portion of space we need not think of. हाँ सही है, इसी से बन जाएगा ये। We have seen that when we, When we deny that a mental image can के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चाहिए तो ऑक्यूपाई वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो जाएगी, तो सेकंड सेंटेंस ये बन जाएगा। When we deny that a mental image can occupy any portion of space, we need not, need not के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चाहिए तो थिंक यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो जाएगी। We need not think of it as losing it paths and shrivelling to a point. तो यही इसमें आपका सही ऑप्शन होगा, Z बाय और एक्स, जेड बाय और एक्स, यानी डी इसमें आपका सही आंसर होगा। Another major difference, another major difference मतलब एक और मेजर डिफरेंस, लेकिन किस चीज का डिफरेंस की बात कर रहे हैं हम? Another major difference in comparison with the solar, solar के साथ सिस्टम वर्ड जुड़ जाएगा तो इसमें फर्स्ट ये हो जाएगा, सेकंड ये हो जाएगा, और packing of the seven, packing of the seven भी मीनिंगफुल है, तो यहाँ पर यही आपका आंसर हो जाएगा जेड बाय और एक्स, जेड बाय और एक्स, ठीक है, इसमें भी आपका आंसर होगा D. Another major difference in comparison with the solar, solar के साथ सिस्टम जुड़ जाएगा। Solar system is the tight packing of the, tight packing किस चीज की? सेवन प्लैनेट्स की, तो टाइट पैकिंग के साथ सेवन प्लैनेट जुड़ रहा है इसमें, और सोलर के साथ सिस्टम जुड़ रहा है। तो इस तरीके से लॉजिकली आपको इन सेंटेंसेस को कनेक्ट करना होता है। ये आपका एक्टिव पैसिव वॉइस है, एक्टिव पैसिव वॉइस का एक सेंटेंस आया है ये, the home owners remodelled the house to help it sell. ठीक है, इस तरह के सेंटेंसेस में एक्टिव पैसिव वॉइस में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब और उसके बाद ऑब्जेक्ट। यदि आप इन तीनों चीज़ों को आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो उसके बाद आपका काम बहुत आसान हो जाता है। ठीक है, क्योंकि एक्टिव से पैसिव में जब आप चेंज करते हैं तो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बन जाता है और ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बन जाता है। इसलिए आपके लिए बहुत ज़रूरी है आइडेंटिफाई करना कि कौन सा एलिमेंट जो है वो ऑब्जेक्ट है। ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्ट यदि आपने निकाल लिया तो उसको आप वहीं से सेंटेंस शुरू होगा। एक्टिव वॉइस का जो ऑब्जेक्ट होगा वो पैसिव वॉइस का सब्जेक्ट होगा। तो सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि ये जो सेंटेंस मिला है आपको एग्जाम में, ये एक्टिव वॉइस है या पैसिव वॉइस है। और उसके बाद एक्टिव वॉइस है तो पैसिव वॉइस में चेंज करना है, पैसिव वॉइस है तो एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। पैसिव वॉइस में, पैसिव वॉइस की सिंपल सी पहचान होती है कि उसमें एक एजेंट रहता है बाय के साथ जो जुड़ा रहता है। ठीक है, और एक्टिव वॉइस में जो डूअर होता है वो खुद ही वहां पर काम करता है। The home owners remodelled the house, the the home owner क्या है इसमें? सब्जेक्ट है। रीमॉडल्ड क्या है? वर्ब है। हाउस क्या है? ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट क्या हुआ इसमें? ऑब्जेक्ट हुआ हाउस, ये हुआ आपका वर्ब, ये क्या हुआ आपका सब्जेक्ट। तो सेंटेंस आपका जो स्टार्ट होगा वो हाउस से स्टार्ट होता होगा। ठीक है, और ये जो पाथ है टू हेल्प it sell, ये आप एंड में आप जोड़ सकते हैं।
और ये सेंटेंस एक्टिव है कि पैसिव है? ये सेंटेंस एक्टिव वॉइस है, क्योंकि पैसिव वॉइस में हम वॉज और वर के साथ या is M R के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। इसके अलावा पैसिव वॉइस में बाय लगा रहता है, बाय एजेंट होता है एक, ठीक है। तो इसमें बाय भी नहीं है, इसमें इज एम आर भी नहीं है, तो इसलिए ये एक्टिव वॉइस है। और एक्टिव वॉइस कौन सा है? ये पास्ट टेंस है ये, क्योंकि वर्ब की सेकेंड फॉर्म का प्रयोग हमने यहाँ पर किया है, तो इसलिए ये पास्ट टेंस है। तो पास्ट टेंस को दिखाने के लिए हम क्या लगाएंगे? वॉज लगाएंगे। और वॉज जो है वो केवल एक ही सेंटेंस में है, मतलब वॉज और हाउस, क्योंकि सेंटेंस हाउस से स्टार्ट होगा और हाउस दो सेंटेंस में है और दो में से एक में ही वॉज है, ठीक है। तो इसलिए आपका उत्तर निकल के आ गया A, the house was modelled remodelled by the home owners to help it sell, मतलब हाउस को रीमॉडल्ड किया गया था ताकि इसको आसानी से बेचा जा सके, ये इसका अर्थ है। यहां पर ये नरेशन का एक क्वेश्चन है, she asked Ravi what is worrying you, ठीक है। तो ये डब्ल्यू एच का एक क्वेश्चन है, यहां पर इसमें कनेक्टर जो होगा वो कुछ नहीं आएगा, और इस सेंटेंस को हम what is worrying you को हम अफर्मेटिव में लिखेंगे। तो आस्क्ड का तो आस्क्ड ही रहेगा, Ravi asked, she asked Ravi, what is की जगह what was आएगा इसमें एक्चुअली। तो इसमें आपका आंसर होगा ये वाला, नहीं फोर्थ होगा इसमें, she asked Ravi what was worrying him, ठीक है। तो इसमें आपका आंसर ये वाला होगा, she asked Ravi what was, लेकिन इसमें हाँ सही है, ठीक है, इसमें आंसर आपका यही होगा, she asked Ravi what was worrying him, तो डी इसमें आपका सही आंसर होगा। ये यहां पर एक पैसेज है और इस पैसेज को पढ़ के आपको पांच क्वेश्चंस के आंसर्स देने हैं, ठीक है। इस तरह के पैसेज पूछे जाते हैं तो इसको हम पढ़ते हैं। I had seen this road many years ago when my parents move to Munda Kotu Kuresi, our ancestral village. देखिए यहां पर किस चीज की बात हो रही है, यहां पर पास्ट टेंस की बात हो रही है। कोई व्यक्ति एक स्टोरी बता रहा है, सपोज पांच साल पहले कोई स्टोरी बता रहा है और पांच साल पहले वो जो स्टोरी बता रहा है वो दस साल पहले की है, यानी इसको हम बोलेंगे पास्ट टू पास्ट, ठीक है। I had seen this road many years ago, मैंने इस रोड को बहुत साल पहले देखा था, when my parents move to this particular place. इस तरह के जो लंबे नाम दिए जाते हैं पैसेजेस में, वो स्टूडेंट्स को डराने के लिए या कंफ्यूज करने के लिए दिए जाते हैं, ठीक है, ताकि स्टूडेंट अंडर प्रेशर आ जाए।
तो इस तरह के नामों से आपको डरना नहीं है, ये सिंपल सा एक नाम है, जैसे आगरा, मुंबई, दिल्ली, जयपुर होता है, उस तरह से एक सिंपल नाम है किसी जगह का। तो यहाँ पर ऑथर बता रहा है कि I had seen this road many years ago when my parents move to Mundakottu Kurissi. इस प्लेस पर जब uh, मेरे पेरेंट्स आए थे तब मैंने इस रोड को देखा था। I had seen this road many years ago when my parents move to this particular place. तो यहाँ पर वो उस रोड के बारे में बता रहा है, ठीक है। आर एंसेस्ट्रल विलेज, मतलब ये उनका पैतृक गांव था। However in those early years I hadn't begun exploring the countryside. लेकिन इन जब मेरे अर्ली ईयर्स थे मेरी लाइफ के, जब मैं छोटा था, तो मैंने कंट्री साइड को एक्सप्लोर करना शुरू नहीं किया था। कंट्री साइड मतलब गांव का जो एरिया होता है, हरा भरा जो एरिया होता है, that is called countryside. तो मैंने कंट्री साइड को एक्सप्लोर करना यानी घूमना फिरना और नई चीज़ों को सर्च करना, उसको मैंने एक्सप्लोर करना शुरू नहीं किया था। I stored the unknown road in my head under one day I will. ठीक है, इसका क्या मतलब है? देखिए ये थोड़ा सा ट्रिकी है। मतलब चूंकि मैंने उस रोड को एक्सप्लोर नहीं किया था जो मेरे गांव तक जाती थी, वहाँ के एरियाज़ को मैंने एक्सप्लोर नहीं किया था, इसलिए मैंने उस रोड को अपने हेड में एक टाइटल के अंतर्गत स्टोर कर लिया कि कभी और मैं आऊँगा और इस रोड को मैं एक्सप्लोर करूँगा। और उस वो जो टाइटल था, उस टाइटल जो था वो उस रोड के लिए रखा गया था। उस टाइटल का नाम था वन डे I will, कि एक दिन मैं यहाँ पर आऊँगा। I stored the unknown road in my head under one day I will ten years ago when I recovered from herniated disc. ठीक है, और जब मैं हेरिएनेटेड डिस्क, एक बीमारी का नाम है ये, इससे जब मैं रिकवर हो गया दस साल पहले, तब मैंने ये काम किया। I stored the unknown road in my head under one day I will ten. ठीक है, यहाँ पर एक्चुअली सेंटेंस ये खत्म हो गया, यहाँ से एक्चुअली ये नया सेंटेंस है। Ten years ago when I recovered from herniated disc, it was to discover that I had a useless left leg. और चूंकि ये पास्ट की स्टोरी बता रहा है और उसके बाद बोल रहा है कि 10 साल पहले जब मैं हर्निएटेड डिस्क, एक बीमारी का नाम है, उससे जब मैं रिकवर हुआ तो मेरा एक लेग जो था वो यूजलेस हो गया, वो ख़राब हो गया। It was to discover that I had a useless left leg. Though I manage to lose the limp, मतलब मेरा एक लूज, मेरा एक जो लिम्प था, मतलब एक पैर था, वो ख़राब हो गया था। I hated not being able to stride around as I used to. मुझे इस चीज़ से नफरत थी कि मैं अब पहले की तरह चल फिर नहीं सकता था। स्ट्राइड अराउंड का मतलब होता है बड़े कदमों से चलना। जैसा भी, जैसा कि मैं पहले चलता था, अब मैं वैसा नहीं चल सकता था क्योंकि मेरा एक पैर खराब हो गया था। I needed a challenge to tell myself that I wasn't going to buckle to a creature called sciatica. ये थोड़ा सा ट्रिकी सेंटेंस है। मतलब मुझे एक चैलेंज चाहिए था अपने आप से ये कहने के लिए कि मैं कि मैं मेरे को जो बीमारी है, जो साइटिका और हर्निएटेड डिस्क की मेरे जो बीमारी है, उससे मैं बकल नहीं होऊंगा, उसके प्रेशर में नहीं आऊँगा, मतलब उस चीज़ को मैं एक्सेप्ट नहीं करूँगा। और यहाँ पर एक्चुअली साइटिका जो है ये एक पेन होता है, हर्निएटेड डिस्क भी इसको हम बोलते हैं।
ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर इसको दो बार इसको दिया गया है, एक बार इसको साइटिका बोला गया है, एक बार हर्निएटेड डिस्क बोला गया है। Thus the one day I will arrived, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ट्रिकी है ये। The one day I will, उसके दिमाग में एक इमेज थी कि मैं इस चीज़ को फिर से आऊँगा और फिर फिर से इस, इस रोड को एक्सप्लोर करूँगा। वो चीज़ आ गई क्योंकि उसको लगा कि आ, मैं चल सकता हूँ और मैं इसके आगे घुटने नहीं टेकूंगा। साइटिका जो बीमारी है मैं इसके आगे घुटने नहीं टेकूंगा और एक दिन मैं इस रोड को एक्सप्लोर करूंगा। तो इसलिए यहाँ पर लिखा है कि thus the one day I will arrived, मतलब एक दिन वो चीज़ जो दिमाग में मेरे स्टोर थी वो निकल के बाहर आ गई। Where does the where does the road by the medical shop lead to, मतलब मेडिकल शॉप के बगल में जो रोड है वो कहाँ तक जाती है। Where does the road by the medical shop lead to, I asked my parents while visiting them next. मैंने अपने पेरेंट्स से बोला और उन्होंने आंसर दिया चालावरा, मतलब ये रोड जो है ये चालावरा तक जाती है। मतलब जब उनके गांव जाते हैं मुंडा कोटू कुरैशी तो बगल में या रास्ते में चालावरा पड़ता है और चालावरा से शायद वो टर्न लेते हैं। तो ये कंफ्यूज करने के लिए चालावरा का एक एलिमेंट इसमें जोड़ा गया है, ये एक प्लेस का नाम है। आगे हम पढ़ते हैं it is not an easy road to walk on, ये एक सरल रोड नहीं है, इस पर काफ़ी ऊबड़ खाबड़ है। ठीक है, my father added there are too many ups and downs. Chalavara was a superior grade of a village as compare to Munda Kotu Kuresi with a high school, a fine library, ATMs and several shops, but it also has two approach roads that I had chosen was a narrow back. मतलब चालावरा जो है एक अच्छा विलेज है जहाँ पर ATMs हैं, सेवरल शॉप्स हैं, लाइब्रेरी हैं। मुंडा कोटू कुरैशी जो है जो थोड़ा सा बैकवर्ड विलेज है, ऐसा इसमें बताया जा रहा है। That I had chosen was a narrow back road used by the locals and that settled it for me. ठीक है, तो जो चालावरा जो रोड है वहाँ तक एक्चुअली दो रोड जाती हैं वहाँ तक पहुँचने के लिए। I needed to know for myself I could walk a road that was not going to be easy. मतलब मैं अपने आप को ये विश्वास दिलाना चाहता था कि मैं ऐसी रोड पर चल सकता हूँ जिस पर चलना आसान नहीं है। In the next day I would get up and walk that road again, और अगले दिन मैं उठा और उस रोड पर फिर से चला। तो ये पूरा पैसेज है। What is sciatica, ये एक्चुअली एज है, ठीक है। What is sciatica, तो साइटिका क्या है? साइटिका है हर्निएटेड डिस्क, एक बीमारी का नाम है। Where did the forefathers of the writer live, writer के फोर फादर्स जो थे वो कहाँ रहते थे? देखिए वहां पर एंसेस्टर एक वर्ड दिया है और यहाँ पर फोर फादर वर्ड दिया है। ये एक पहचान होती है पैसेज की कि आप पैसेज को समझ पा रहे हैं कि नहीं। वहां पर एंसेस्ट्रल विलेज दिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एंसेस्ट्रल विलेज। एंसेस्ट्रल विलेज का मतलब यहाँ पर आपके फोर फादर्स रहते हैं, ये है एंसेस्ट्रल विलेज। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर आपका होगा इसका आंसर आपका होगा C. What disability did the writer suffer due to the herniated disc? Herniated disc की वजह से राइटर को क्या डिसेबिलिटी थी? उसको डिसेबिलिटी थी a useless left leg. One day I will is the title of, one day I will क्या चीज़ है? वन डे आई विल है जो अननोन रोड थी जिसको उसने एक्सप्लोर नहीं किया था, उसका नाम है ये वन डे आई विल। तो बी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं, what makes Chalabara better than Munda Qureshi? Chalabara better क्यों था मुंडा कुरैशी से? मुंडा कुरैशी से बेटर इसलिए था कि वहाँ पर लाइब्रेरी थी, एटीएम थे और सेवरल शॉप्स थे। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा ए। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है। ये सेट 3 है और ये 6 अगस्त 2017 का पेपर है मॉर्निंग शिफ्ट का। इसी तरीके से आगे भी आपको, अ, पेपर्स आपको इस ई कोर्स में और टारगेट बैच में आपको मिलते रहेंगे। तो इनकी, इनकी मदद से आपको एक, एक, एक रफ आइडिया होगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस आपके CGL tier 1 और टीयर 2 में पूछे जा सकते हैं और इस तरह के क्वेश्चंस की काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस मैं आपको कर पाऊंगा। कोई भी आप फीडबैक देना चाहते हैं तो इस ईमेल आईडी पर आप दे सकते हैं और यहाँ पर जो व्हाट्सएप नंबर और जो कॉन्टैक्ट नंबर है उसके थ्रू आप उससे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.